Hello everyone, I am Jyoti Jha, welcome to NCERT the mind. आज मैं आपको पढ़ाने जा रही हूँ Class 3 की हिंदी बुक Chapter12, jab mujhko saap ne kaata। लेकिन इसे पढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए और बेल आइकन भी ज़रूर दबा दीजिए ताकि मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए अब वीडियो पढ़ाना स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, एक कहानी है, jab mujhko saap ne kaata। तो एक दिन मैंने अपने अहाते में एक छोटा सा सांप रेंगते देखा। अहाते मीन्स हुआ कि एरिया, अपना हाथा जो होता है अपने एरिए में एक सांप रेंगते हुए देखा। वह धीरे धीरे रेंग रहा था तो मुझको देखते ही वह भागा और वहीं पर पड़े हुए नारियल के एक खोल में घुसकर छिप गया। तो नारियल में एक खोल बना हुआ था, एक छोटा सा होल जिसे बोलते हैं, उसमें वो छिप गया। तो मैंने पत्थर का एक टुकड़ा उठाया और उससे नारियल के खोल का मुंह बंद कर दिया। उसे लेकर मैं नानी के पास दौड़ गया। उसके बाद ये देखिए, ये किस तरह से नानी के पास ये पिक्चर दिया हुआ है। मैंने कहा, नानी देखो मैंने सांप पकड़ा है। नानी चीख उठी, सांप? वह इतना घबरा गई कि लगी जोर जोर से चीखने पुकारने। नाना ने सुना तो अंदर दौड़े आए। जब उन्हें पता चला कि नारियल के खोल के अंदर सांप है तो उन्होंने मेरे हाथ से उसे छीनकर दूर फेंक दिया। नन्हा सांप बाहर निकल आया और रेंगता हुआ पास की झाड़ी में गायब हो गया। नाना ने मुझसे कहा, खबरदार, फिर कभी सांप के पास मत जाना, सांप बहुत खतरनाक होता है। उसी दिन शाम को मैं एक बर्र को पकड़ने की कोशिश कर रहा था कि उसने काट खाया। बड़ी जोर से दर्द उठा। मुझे दर्द से कहार कराहते देखकर नानी ने सोचा कि मुझे सांप ने काट लिया है। मैंने दौड़कर नानी को उंगली दिखाई। उन्होंने जल्दी से नाना को पुकारा। नाना तुरंत दौड़े आए और मेरी उंगली को देखा। जहाँ बर्र ने काटा था वहाँ नीला निशान पड़ गया था। वह चट मुझे गोद में उठाकर बाहर भागे। बाग और धान के खेतों को पार करके भागते भागते वह अपने घर से दूर एक छोटी सी झोपड़ी के सामने जाकर रुके। वहाँ पहुँचते ही उन्होंने आवाज़ लगाई, आवाज़ लगाई तो एक बूढ़ा आदमी बाहर निकला। वह सांप के काटने का मंत्र जानता था। तो नाना ने उससे कहा, इस बच्चे को सांप ने काट लिया है, इसकी झाड़ फूक कर दो। बूढ़ा मुझे झोपड़ी में ले गया। उसने मेरी उंगली देखी और बोला, चुपचाप बैठो, हिलना डुलना मत। फिर पीपल के बर्तन में पानी लाया, पीतल के बर्तन में पानी लाया और मेरे सामने बैठकर मंत्र पढ़ने लगा। मैं चाहता तो बहुत था कि उस बूढ़े को बता दूं कि मुझे सांप ने नहीं बर ने काटा है, पर मेरे नाना मुझे कस कर पकड़े रहे और मुझे बोलने ही नहीं दिया। जैसे ही मैं कुछ कहने को मुंह खोलता, वह डांट कर कहते, चुप। डर के मारे मैं चुप हो जाता। तो हमारे पीछे पीछे हमारी नानी भी कई लोगों के साथ वहाँ आ पहुँची। अब लोग उदास खड़े देखते रहे। तब तक मेरी उंगली का दर्द जा चुका था, फिर भी मुझे वहाँ ज़बरदस्ती बैठकर झाड़ फूँक करवानी पड़ रही थी। कुछ मिनट बाद बूढ़ा आदमी उठा। उसने उसी बर्तन के पानी से मेरी उंगली धोई और मुझे पिलाया भी। उसने मुझे बोलने से मना कर दिया ताकि दवा का पूरा असर हो। फिर वह नाना से बोला, जय हो भगवान की, अब बच्चा खतरे से बाहर है। अच्छा हुआ आप समय रहते मेरे पास ले आए, बड़े जहरीले सांप ने काटा था। सब लोगों ने बूढ़े को उसके अद्भुत इलाज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दिया। घर लौटने के बाद नाना ने उसके लिए बहुत सी चीज़ें भेंट में भेजी। तो अब ये कहानी खत्म हो चुका है। अब देखिए कहानी की बात। अब हम इसके प्रश्न उत्तर करते हैं कि कहानी की बात है तो नाना मुझे झाड़ फूक वाले आदमी के पास क्यों ले गए? तो प्रश्न है, नाना मुझे झाड़ फूक वाले आदमी के पास क्यों ले गए? तो आप उत्तर क्या बताएंगे कि नाना ने देखा कि मेरी उंगली पर नीला निशान पड़ गया। उन्होंने समझा सांप ने काट लिया है, इसलिए सांप के कांटे का झाड़ फूक से इलाज करने वाले आदमी के पास ले गए। दूसरा है प्रश्न कि मैं बूढ़े आदमी को क्या बताना चाहता था? तो आप उत्तर लिखेंगे कि मैं बूढ़े आदमी को बताना चाहता था कि मुझे सांप ने नहीं बल्कि बर ने काटा है। उसके बाद है तीसरा प्रश्न है, जब सांप नारियल के खोल में घुस गया तो मैंने क्या किया था, मैंने ऐसा क्यों किया होगा? तो आप उत्तर लिखेंगे, जब सांप नारियल के खोल में घुस गया तो मैंने एक पत्थर के टुकड़े से खोल का मुंह बंद कर दिया था। मैंने ऐसा अनजाने में किया होगा। उसके बाद है चौथा प्रश्न, क्या बूढ़े आदमी ने सचमुच मेरा इलाज कर दिया था? तुम ऐसा क्यों सोचते हो?
तो आप उत्तर लिखेंगे कि बूढ़े आदमी ने सचमुच इलाज नहीं किया था। हम ऐसा इसलिए सोचते हैं कि तुम्हें सांप ने काटा ही नहीं था। उसके बाद है पांचवा प्रश्न, मुझे असल में सांप ने नहीं काटा था, फिर मैंने अपनी कहानी का नाम जब मुझको सांप ने काटा क्यों रखा है? तुम इससे भी अच्छा कोई नाम सोचकर बताओ। तो मैंने कहानी का यह नाम इसलिए रखा क्योंकि नाना नानी तथा झाड़ फूक वाले ने यही समझा कि मुझे सांप ने काटा है। इस कहानी का शीर्षक झाड़ फूक या नाना की ना समझी हो सकता है। ठीक है, उसके बाद है देखिए उई माँ। अब कहानी में लड़के को बड़ काट लेती है, बड़ का डंक होता है। कुछ और कीड़ों जंतुओं का नाम लिखो जो डंक मारते हैं। तो आप क्या लिखेंगे जो डंक मारते हैं? आप मधुमक्खी, वो भी डंक मारते हैं, तो आप इसमें लिखेंगे, देखिए मधुमक्खी, इसमें मधुमक्खी लिखेंगे। इसका डंक बहुत भयानक होता है, काट लेती है तो बहुत जलने लग जाता है। उसके बाद आप बिच्छू लिखेंगे, बिच्छू का डंक भी बहुत खतरनाक होता है। उसके बाद और क्या होगा, ततैया हो सकता है। ठीक है, ये सारे डंक मारते हैं। उसके बाद है देखिए तुम्हारी बात, मैं बूढ़े को कुछ बताना चाहता था पर बता नहीं सका। क्या तुम्हारे साथ भी कभी ऐसा हुआ है? तो आप इसमें क्या लिखेंगे? हाँ, मेरे साथ भी ऐसा कुछ हुआ है। जब मैं मम्मी को यह बात बताना चाहता था कि मुझे किसी ने नहीं मारा, बल्कि यह चोट मुझे गिरने से लगी है, लेकिन बता नहीं सका। उसके बाद है, क्या तुमने कभी सांप देखा है? तुमने सांप कहाँ देखा? उसे देखकर तुम्हें कैसा लगा? तो क्या लिखेंगे आप इसका उत्तर कि मैंने सांप चिड़ियाघर में देखा है, या आप आसपास भी कभी-कभी होता है कि सांप निकल जाता है, कहीं से आ जाता है हमारे घर के आसपास भी, तो उसे देखकर मुझे डर लगा। अब है तीसरा प्रश्न है कि अपने घर पर पूछो कि अगर किसी को सांप काट ले तो वे क्या करेंगे? तो क्या करेंगे वो? तो अपने घर पूछने पर पता चला कि यदि किसी को सांप काट ले तो उसे तुरंत अस्पताल हॉस्पिटल ले जाएंगे और जहर उतरने का हर संभव प्रयास करेंगे।
उसके बाद है, देखिए, अब क्या करें? तुम क्या करोगी अगर तुम्हें या तुम्हारे आसपास किसी को बड़ काट ले? तो आप क्या करेंगे? किसी को अगर बड़ काट ले तो आप उत्तर क्या लिखेंगे कि साफ लोहे की चीज़ से उस स्थान को रगड़ देंगे, यदि नौसादर हो तो वह लगा देंगे। ठीक है। उसके बाद है दूसरा, किसी को चोट लग जाए तो आप क्या करेंगे? तो उसे प्राथमिक सहायता देंगे, पट्टी बांधेंगे और फिर हॉस्पिटल अस्पताल ले जाएंगे। पहले उसका घर में ही उपचार करेंगे। उसके बाद है, किसी की आंख में कुछ पड़ जाए तो आप क्या करेंगे? आप बताइए कि आप क्या करेंगे अगर आंख में कुछ पड़ जाए तो? तो उसकी आंख की ऊपरी और निचली पलक को हल्के से पकड़कर हिला देंगे और स्वच्छ साफ पानी से उसकी आंख धुलवाएंगे। उसके बाद है, किसी के नाक से खून बहने लगे तो आप क्या करेंगे? तो उसे पीठ के बल लिटाकर सिर नीचे झुका देंगे और सिर पर ठंडा पानी डालेंगे तो खून बहना बंद हो जाएगा। अब देखिए, कक्षा में इन पर बातचीत करो, हो सके तो किसी नर्स या डॉक्टर को कक्षा में आमंत्रित कर बात करो। तो आप इस तरह से ये सारी चीज़ आप इस तरह से भी कर सकते हैं। किसी नर्स या किसी डॉक्टर को आप इनवाइट कीजिए अपने क्लासरूम में, वो आएंगे और ये सारी जो बातें हैं आप उनसे पूछिए तो वो आपको सलाह देंगे कि क्या करना चाहिए। अब ज़रा सोचो तो, अब देखिए कि नारियल के खोल जैसी और कौन सी चीज़ों में सांप छिप सकता है, तो क्या-क्या हो सकता है? देखिए, तो टूटी हुई हड्डियों में, हंडी, टूटी हुई हंडी जो होता है ना, जिसमें कि हम लोग खाना बनाते हैं, या हांडी, बड़ा सा जो मिट्टी का हांडी होता है, उसमें उसमें घुस सकती है, घुस सकता है। घास फूस में या टूटे फूटे बर्तनों में, टूटे फूटे खिलौनों में, या घर के किसी कोने में, इस तरह से वो कहीं भी छिप सकता है। तो उसके बाद है कि वह खोल अहाते में कैसे पहुंचा होगा? तो आप क्या बताएंगे कि नारियल का इस्तेमाल करने के बाद खोल को किसी ने अहाते में फेंक दिया हो। जब हम लोग नारियल खा लेते हैं तो उसे कहीं ना कहीं फेंक देते हैं, तो हो सकता है किसी ने खा के और उसे अहाते में कहीं साइड में फेंक दिया हो, तो उसमें सांप घुस के रह गया छिप के। अब देखिए, घर के हिस्से, नीचे कुछ शब्द दिए गए हैं, उन शब्दों में से कुछ शब्द घर से संबंधित है, उन पर घेरा लगाओ। तो ये सारे शब्द हैं, इनमें कुछ शब्द घर से संबंधित है, तो उसमें आप कैसे घेरा लगाएंगे? तो देखिए, ये देखिए अहाता। अहाता है तो ये घर से संबंधित है क्योंकि हमारे आसपास एक हाता बंधा होता है, एरिया होता है हमारा, तो उसे हम अहाता बोलते हैं। उसके बाद आंगन होता है, इसमें लगाएंगे घेरा। उसके बाद बरामदा भी होता है। उसके बाद जीना होता है, जी जीना भी होता है। उसके बाद देखिए अटारी होता है, फिर आला होगा। ये सारी चीज़ घर से संबंधित हैं। उसके बाद घेर नहीं होगा, सीढ़ी होगी। उसके बाद छत भी होगा। उसके बाद सड़क नहीं होगी। उसके बाद रसोई होगी। उसके बाद छज्जा होगा। फिर है आपका दालान, दालान भी होगा। उसके बाद अस्तबल नहीं होगा। उसके बाद देखिए रहत नहीं होगा। फिर नहर नहीं, पुलिया भी नहीं, फिर जोहर भी नहीं, डाकघर ये भी नहीं। उसके बाद टांड होगा। फिर है कमरा तो होगा ही। उसके बाद ये मुंडेर होगा। तो इस तरह से ये सारी चीज़ें होंगी हमारे घर में। उसके बाद देखिए क्या समझे, तो नीचे लिखे वाक्यों का मतलब बताओ। देखिए सांप सांप पास की झाड़ी में गायब हो गया, तो आप इसका मतलब क्या बताएंगे कि सांप पास की झाड़ी में छिप गया। आप इसे ऐसे लिखेंगे कि सांप पास की झाड़ी में छिप गया। उसके बाद है ये देखिए दूसरा है, आप इसका लिखेंगे कि सांप पास की झाड़ी में छुप गया। ठीक है। उसके बाद है वह चट मुझे गोद में उठाकर भागे, तो आप इसका लिखेंगे कि वह जल्दी से मुझे उठाकर दौड़े। अब है कि अब बच्चा अब है अब बच्चा खतरे से बाहर है, तो आप इसका क्या लिखेंगे कि अब बच्चा सुरक्षित है, उसकी जान को कोई खतरा नहीं है। इस तरह से है। उसके बाद है नाना ने उसके लिए बहुत सी चीज़ें भेंट में भेजी। आप इसको कैसे लिखेंगे कि नाना ने उसके इलाज के बदले में बहुत सी चीज़ें उपहार में दी। अब देखिए कैसे कहा। अलग अलग निशानों से पता चलता है कि बात कैसे कही गई होगी। अब नीचे लिखे वाक्यों में सही निशान लगाओ। अब इन्हें बोलकर देखो। तो देखिए, नानी चीख उठी सांप। अब नानी चीख उठी सांप, इसे आप कैसे बोलेंगे?
तो देखिए बच्चों, इसमें आपको ये वाला जो निशान है ये दिया हुआ है, ये आपको लगाना है। ये वाला जो निशान है ये इसमें लगाना है कि नानी चीख उठी सांप। तो इसमें आपका कौन सा यहाँ पे निशान होगा? ये वाला निशान होगा। इस टाइप से आप निशान लगाएंगे। विस्मय बाधक ये जो होता है, अगर अचंभा हो जाता है, असमंजस में हो जाता है, अचानक कोई काम ऐसा होता है तो इसमें ये वाला चिन्ह लगाते हैं। उसके बाद है चुपचाप बैठो, हिलना डुलना मत। तो इसमें क्या लगाएंगे? ये पूर्ण विराम लगाएंगे, ये वाला चिन्ह लगाएंगे। और सांप धीरे धीरे रेंग रहा था, तो ये भी पूरा हो गया है ये वाला सेंटेंस। सांप धीरे धीरे रेंग रहा था, तो इसमें भी पूर्ण विराम लगाएंगे। उसके बाद है तुम्हें यह कहानी कैसी लगी। तो इसमें तो प्रश्न पूछ रहा है कि तुम्हें यह कहानी कैसी लगी, तो इसमें हम प्रश्नवाचक लगाएंगे, ये वाला, ये वाला चिन्ह लगेगा। अब है क्या तुम बाजार चलोगी, तो इसमें भी प्रश्न पूछा जा रहा है, क्या तुम बाजार चलोगी, तो इसमें भी हम प्रश्नवाचक इस तरह से लगाएंगे। उसके बाद है आहा कितनी मीठी है, तो इसमें भी जो है कुछ सोच रहा है, कुछ अलग सा उसका विचार हो रहा है, कुछ इमेजिन कर रहा है वो कि कितनी अच्छी चीज़ है, तो लेकिन इसका वाक्य पूरा नहीं हुआ है, तो इसमें भी हम इस तरह का चिन्ह लगाएंगे। अब है क्या कहोगे, तुम लड़के को क्या कहोगे, कारण देकर बताओ। निडर, नादान, होशियार, शरारती, डरपोक, शर्मीला। ठीक है, तो आप क्या कहोगे इसमें देखिए, तो देखिए आप लड़के को क्या बोलेंगे, वो निडर था कि होशियार था, शरारती, डरपोक, कैसा था? तो आप लड़के को नादान बोलेंगे क्योंकि वो बहुत ही नादान था, तो आप इसमें नादान लिखेंगे। आप इसमें इस तरह से नादान लिखेंगे क्योंकि बच्चा नादान था। ठीक है, उसके बाद देखिए दो दो बार सांप धीरे धीरे रेंग रहा था। यहाँ धीरे शब्द का दो बार इस्तेमाल किया गया है। ऐसे ही और कुछ शब्द लिखो और उनसे वाक्य बनाओ। जैसे चलते चलते है, तो चलते चलते से आप क्या वाक्य बनाएंगे कि वह चलते चलते गिर पड़ा। ठीक है, देखिए आप ये चलते चलते से क्या बनाएंगे वाक्य कि वह चलते चलते गिर पड़ा। उसके बाद है पीछे पीछे, पीछे पीछे से क्या बनेगा, तुम पीछे पीछे क्यों चल रहे हो, हो गया। उसके बाद आप इससे और इससे मिलता जुलता आप जैसे धीरे धीरे, धीरे धीरे, धीरे धीरे से आप क्या वाक्य बनाएंगे? तो धीरे धीरे चलो। उसके बाद है अलग अलग, अलग अलग का क्या बनाएंगे? सोचिए आप। देखिए अलग अलग है, अलग अलग का क्या वाक्य बनाएंगे आप? तो तुम दोनों अलग अलग आना। इस तरह से ये सारे वाक्य आपको बनाने हैं। अब देखिए भूल भुलैया। अब भूल भुलैया में क्या करना है, ये देखिए रास्ता बना हुआ है, ये भूल भुलैया है। अब इस भूल भुलैये से होके आपको निकलना है। आप किस तरह से, कहाँ से आप इसमें एंट्री करेंगे और कहाँ से निकलेंगे। ये देखिए ये है भूल भुलैया, इधर से आप एंट्री करेंगे, किधर से ये भूल भुलैया है, कहीं से भी देखिए ये रास्ता ब्लॉक हो गया इधर से, तो आप इसे खुद कीजिए, आप इसमें रास्ता खोजिए और निकलने की कोशिश कीजिए इस भूल भुलैया से। तो बच्चों आपको कैसा लगा पढ़ के? आप इसे बार बार आप पढ़िए, याद कीजिए, इस कहानी को भी पढ़िए और दूसरे को भी सुनाइए। और अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी ज़रूर दबा दीजिए ताकि मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो bye, take care, thanks to watch my video.